नमस्कार, इंडियन टीवी में आपका स्वागत है। और जो सबसे बड़ा मुद्दा चल रहा है 2019 का Mahagathbandhan को लेकर, जो Congress और Rahul Gandhi सपना देख रहे थे कि Mahagathbandhan के इशारे पर वो 2019 में पीएम बनेंगे और किसी भी तरह 2019 में Mahagathbandhan खड़ा कर कर Modi को चुनाव हराएंगे और खुद को सत्ता पर काबिज होंगे। ऐसे में Congress को कल दो दो झटके Mayawati की तरफ से, जो Rahul Gandhi और Congress की करीबी है, Mayawati ने Rahul Gandhi के सपने और Congress का जो Mahagathbandhan का सपना है, Akhilesh yadav का जो सपना है 2019 लोकसभा में किसी भी तरह से हम सत्ता पर काबिज होंगे, उसको बहुत बड़ा झटका लगा है। और Mayawati ने जो कल Congress को जो डबल झटका दिया है, एक Chhattisgarh में और दूसरा Madhya Pradesh में, जो आने वाले विधानसभा चुनाव में वहां पर Chhattisgarh में जो चुनाव होने थे उसमें Congress सोच रही थी कि यहां पर Mayawati के साथ गठबंधन किया जाए और उस सपने को Mayawati ने बहुत बड़ा झटका दिया है। और Congress के जो पूर्व नेता हैं Ajit Jogi, Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री, उन्होंने जो नई पार्टी बनाई है उसके साथ Mayawati ने गठबंधन किया है, जिसके बाद Congress के P. L. Punia, उन्होंने इस गठबंधन को BJP के इशारे पर बता दिया कि ये BJP के इशारे पर ये गठबंधन हुआ है और ये जो Ajit Jogi और Mayawati का गठबंधन है इसमें कहीं ना कहीं BJP ने इस गठबंधन को बनाने में मदद की है। तो इसका साफ इशारा जाहिर करता है कि किस कदर Mayawati अब Mahagathbandhan के सपने को चकनाचूर करने पर तुली है। और Akhilesh yadav को इससे पहले Mayawati ने चेतावनी दे दी थी कि अगर हमें सही से सीटें नहीं मिली, जितने हमें सीटें चाहिए, अगर हमें उतनी सीटें नहीं मिली तो हम Mahagathbandhan में हम Akhilesh yadav या Congress का साथ नहीं देंगे और अकेले चुनाव लड़ेंगे। Mayawati ने ये 2019 लोकसभा चुनाव से पहले जो ये बड़ा रुख अपनाया है, Madhya Pradesh चुनाव में अकेले लड़ने और Chhattisgarh में Congress के साथ गठबंधन न करके Congress के पूर्व नेता जो Ajit Jogi की पार्टी है उसके साथ गठबंधन करके उन्होंने Mayawati ने ऐलान किया है कि अगर Ajit Jogi चुनाव जीतते हैं तो अगर उनकी सरकार बनती है तो वो Ajit Jogi को मुख्यमंत्री के लिए समर्थन देंगे और इसमें Congress को कोई समर्थन नहीं देंगे। तो जो Congress का सपना था कि Mahagathbandhan बनाकर BJP को सत्ता से बेदखल करेंगे या प्रधानमंत्री Narendra Modi की कुर्सी को हिलाएंगे, तो वो सपना अब Rahul Gandhi का चकनाचूर हो गया है। Mayawati ने उस सपने को बड़ा झटका दिया है। जितने भी Mahagathbandhan के जो भी नेता हैं उनका सपना भली भांति चकनाचूर हो गया है, क्योंकि Mayawati ने Chhattisgarh और Madhya Pradesh के विधानसभा चुनाव को लेकर जो Mayawati की रणनीति थी उसमें उन्होंने साफ कर दिया है कि हमें जो ज़्यादा सीट देगा हम उसके साथ गठबंधन करेंगे। तो ये हो सकता है कि आने वाले दिनों में अगर BJP Mayawati को अपने साथ ले ले तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि Mayawati को किसी पार्टी की विचारधारा और उससे कोई मतलब नहीं है। Mayawati को इस समय अपनी सीटें और अपनी पार्टी को बचाना सबसे बड़ा मकसद है, क्योंकि Mayawati जो यूपी में सबसे बड़ी राजनीति चलती थी Mayawati और समाजवादी पार्टी के बीच, उन दोनों के बीच जब यूपी 2019 लोकसभा चुनाव के लिए गठबंधन हो रखा है, लेकिन उस पर बादल मंडरा रहे हैं खतरों के, और Mayawati ने चेतावनी भी दे दी Akhilesh yadav को कि हम अभी इसको लेकर आगे सोच विचार करके अपनी राय बताएंगे, और उनको चेतावनी दी थी कि हमें सही से सीट मिलनी चाहिए तभी ये गठबंधन आगे चल पाएगा। तो इसमें Akhilesh yadav देखते हैं किस हद तक झुकते हैं, कहाँ तक उनको सीटें देते हैं, और ये तो Mahagathbandhan और Akhilesh yadav के लिए सबसे बड़ी चेतावनी Mayawati ने दे दी, जो Madhya Pradesh के चुनाव और Chhattisgarh के चुनाव में Mahagathbandhan का साथ नहीं दिया है और अकेले चुनाव लड़ेंगे वहाँ Madhya Pradesh में, और Chhattisgarh में Congress विरोधी Ajit Jogi के साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। तो इसका साफ इशारा है कि Congress जो इतना सपना देख रही थी कि Mayawati शायद उनका साथ देगी, तो Mayawati ने इस सब को झुटला दिया है और Mahagathbandhan को फिर से सोचने का विचार दिया है कि Mayawati का जो मेन मुद्दा है कि वो किसी भी तरह से अपनी पार्टी को 2019 लोकसभा चुनाव का केंद्र बिंदु बनाए और वो 2019 लोकसभा चुनाव में कहीं भी जाए उनको अधिक सीटें मिले, उनकी पार्टी का फायदा हो और उनकी पार्टी फिर से किसी तरह खड़े हो सके, इसके लिए वो जद्दोजहद कर रही है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो नुकसान होगा Congress को होगा और उससे Akhilesh yadav भी नहीं बच पाएंगे। तो BJP का इसमें सब जगह फायदा नज़र आ रहा है, क्योंकि Uttar Pardesh जहां सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें हैं वहां Congress का और Mayawati और जो Mahagathbandhan Congress Akhilesh Mayawati का है, इसमें कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और ये कभी भी टूट सकता है जो आने वाला Mahagathbandhan है। क्योंकि राजनीति में जो सबसे बड़ी चीज़ देखी जाती है वो अपनी पार्टी की जो स्थिति होती है कि कैसे उनकी पार्टी चुनाव जीते, कैसे उनकी सीटें ज़्यादा आए ये और कैसे उन्हें सत्ता मिले, इस चीज़ पर जो सबसे ज़्यादा ध्यान है Mayawati का। तो अगर Mayawati Akhilesh और Congress के साथ रहती तो यहाँ पर उन्हें सत्ता में जब अगर किसी दिन सत्ता अगर मिल भी जाए इन्हें, तो वहाँ पर सबसे बड़ी बात होगी कि कौन मुख्यमंत्री बनेगा, कौन प्रधानमंत्री बनेगा। तो इसको लेकर Mayawati को पता है कि यहाँ पर जब हम सीट जीत भी जाएं लेकिन सत्ता के लिए जब मुख्यमंत्री और बड़े-बड़े पद होंगे, उसमें जब लड़ाई होगी तो किसी की सरकार बनना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। तो जो आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव है 2019 यूपी की राजनीति, उसमें BJP ने Mayawati को एनडीए में शामिल होने के लिए न्योता दिया। BJP के बहुत सारे नेताओं ने यूपी के Mayawati से कहा है कि आप अगर दलितों का अच्छा चाहती हैं, भला चाहती हैं तो BJP एनडीए में शामिल होइए और हम मिलकर देश को दलितों की स्थिति बेहतर बनाएंगे। तो देखना होगा Mayawati कहाँ और किस कदर अपनी रणनीति साफ करती है। और इसमें Mayawati अभी Congress पर भी निशाना साध रही है और Akhilesh yadav को भी निशाने पे ले रही है। और BJP के लिए अच्छी खबर है कि यहाँ पर जो Mahagathbandhan बन रहा था BJP के खिलाफ, तीन पार्टियों का वोट अगर किसी एक शख्स को मिल जाए तो उसका चुनाव जीतना लगभग तय होता है, क्योंकि इतने इतने वोट तीनों पार्टियों का अगर उनके पास कुछ भी जनाधार हो, मुस्लिमों का वोट एक तरफ और यादवों का और जो भी इनकी पार्टियों में जो भी वोट बैंक होता है, अगर वो तीनों पार्टियां मिलकर एक को जिताए तो उनका जीतना आसान हो जाता है। लेकिन अगर इन तीनों को अलग-अलग अलग-अलग इनके उम्मीदवार खड़े होते हैं तो ये BJP के सामने बिल्कुल बौने नज़र आएंगे। 2014 और जो अभी Uttar Pardesh के विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें भी ये साफ तरह से दिखाई दिया कि कैसे उनको चुनाव जीतना में बहुत बड़ी मुश्किल आई और BJP ने यूपी में बहुत बड़ी जीत हासिल की थी। तो Mayawati ने Mahagathbandhan को पूरी तरह ठेंगा दिखा दिया है और हो सकता है आने वाले दिनों में और भी कुछ नई चीज़ें आकर सामने आई, परिस्थितियां और साफ हो और देखने को मिले कि किस तरह Mayawati आगे जाती है, कहाँ जाती है, किस पार्टी किस गठबंधन को समर्थन करती है। तो लग तो यही रहा Mayawati 2019 में अलग जा सकती है Akhilesh yadav से और Congress से, अकेले भी चुनाव लड़ सकती है Mayawati 2019 लोकसभा चुनाव का। और तो इसमें Mayawati देख रही है कि आगे क्या-क्या होता है। तो ये Mahagathbandhan के लिए तो पूरा खतरा का निशान है। और जो Mayawati ने दिखा दिया है कि वो आने वाले जो विधानसभा चुनाव है Madhya Pradesh और Chhattisgarh में, वहाँ पर Congress का कोई साथ नहीं देने वाला है, कोई साथ नहीं मिलने वाला है। Mayawati ने साफ कर दिया है, वहाँ पर वो Madhya Pradesh में अकेले चुनाव लड़ेगी। ये Congress के लिए पहला बड़ा झटका था। और उसके बाद Chhattisgarh में Ajit Jogi के साथ उनका जाना, ये Congress के लिए अब बहुत बड़ी मुश्किल का पल और मुश्किल की घड़ियां लेके आ रहा है 2019 के लिए। तो Congress जो Rahul Gandhi प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, वो उनका सपना तो भली भांति अब टूट गया है और प्रधानमंत्री Narendra Modi एक बार फिर जो आने वाले लोकसभा चुनाव हैं उसके लिए बहुत बड़े दावेदार बने हुए हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।